नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Northeast Live और मुद्दा के संग के साथ स्टूडियो में मैं रंजीत। देश में कोरोना वायरस किस कदर फैल रहा है, इसका अंदाजा इसी से लगा सकते हैं कि गुरुवार को तीन हजार नौ सौ पंचानवे नए केस सामने आए। यह किसी एक दिन में देश में कोरोना के मामलों की दूसरी सबसे बड़ी उछाल है। भारत कुल केसों में, केसों के मामले में अब चीन को पछाड़ने जा रहा है। चीन में अब तक बयासी हजार नौ सौ तैंतीस केस मिले हैं, जबकि भारत में अब तक बयासी हजार बावन मामले हो गए हैं। इस बीच राहत की खबर भी है। कोरोना संकट के बीच भारत को वर्ल्ड बैंक ने बड़ी राहत दी है। सरकार के कार्यक्रमों के लिए वर्ल्ड बैंक ने एक बिलियन डॉलर के पैकेज का ऐलान किया है। यह पैकेज सामाजिक सुरक्षा पैकेज होगा। इससे पहले कोरोना से जंग के लिए भारत को ब्रिक्स देशों ने न्यू डेवलपमेंट बैंक के एक अरब डॉलर को आपातकालीन सहायता राशि देने का ऐलान किया था। वर्ल्ड बैंक तीन क्षेत्रों में भारत सरकार के साथ भागीदारी करेगा। स्वास्थ्य, सामाजिक सुरक्षा और सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग। भारत के सामाजिक सुरक्षा को प्रवासियों, असंगठित श्रमिकों, पोर्टेबिलिटी और सिस्टम के एकीकरण का निर्माण करने के लिए प्रेरित किया जाता है। विश्व बैंक के करीब छिहत्तर हजार छिहत्तर सौ करोड़ सामाजिक सुरक्षा पैकेज पर वर्ल्ड बैंक के इंडिया हेड जुनैद अहमद ने कहा कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली, जन धन, आधार और मोबाइल के मौजूदा बुनियादी ढांचे का यह गुल्लक है। वहीं वित्त मंत्री ने प्रवासी मजदूरों के लिए 3,500 करोड़ की मदद का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि अगले दो महीने तक हर मजदूर को 5 किलो गेहूं या चावल मिलेंगे। बिना राशन कार्ड वाले लोगों को भी राशन मिलेगा। केंद्रीय वित्त मंत्री ने कहा कि अब देश में रेहड़ी लगाने वाले दस लगाने वालों को दस हजार रुपए का लोन मिल सकेगा। इसका फायदा देश के 50 लाख स्ट्रीट वेंडरों को होगा। वहीं ASSAM के मुख्यमंत्री ने कहा कि केंद्र द्वारा घोषित आर्थिक पैकेज का लाभ ASSAM को मिलेगा और ASSAM के मुख्यमंत्री ने केंद्र से दो हफ्ते के लिए और जो लॉकडाउन के पीरियड को जो है बढ़ाने की मांग की है। केंद्र लगातार घोषणाएं करी है आर्थिक पैकेज की। जहां आर्थिक पैकेज की बात कहते हैं वहां आर्थिक मदद की बात होनी चाहिए, यहां पे लोन देने की बात कही जा रही, एक प्रकार से कर्ज। कहां तक ये तर्कसंगत है, इस पर चर्चा के लिए हमारे साथ जुड़े हुए हैं वरिष्ठ पत्रकार रविशंकर रवि, CONGRESS के नेता दुलू अहमद हमारे साथ जुड़ गए हैं, ASSAM प्रदेश भाजपा के उपाध्यक्ष विजय गुप्ता हमारे साथ जुड़े हुए हैं और MEGHALAYA से जेम्स सांगमा, ये फूड एंड सिविल सप्लाई विभाग के मंत्री है, जेम्स सांगमा हमारे साथ जुड़ चुके हैं। आप सबका कार्यक्रम में स्वागत है। मैं जेम्स सांगमा से सीधे जुड़ना चाहता हूं। जेम्स सांगमा, कार्यक्रम में एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं। और आज MEGHALAYA में दो बिल पास किए गए, एक तो किसानों के लिए भी है, इस पर थोड़ा प्रकाश डालिए, हमारे दर्शक जरूर जानना चाहेंगे।
जी सुनाई नहीं दिया मुझे ढंग से, सॉरी, आपने क्या कहा?
जी हाँ, जेम्स सांगमा, जो आज MEGHALAYA में MEGHALAYA कैबिनेट ने दो बिल पास किया है, एक किसानों से रिलेटेड है, आ, इस पर थोड़ा प्रकाश डालिए, हमारे दर्शक इसके बारे में जरूर जानना चाहेंगे।
हेलो, मुझे सुनाई नहीं दिया आपने क्या कहा। हाँ। <laughs> मुझे थोड़ा सा यहाँ पे सुनने में थोड़ा ये दिक्कत आ रही है, शायद ये लाइन का थोड़ा प्रॉब्लम है।
जी हम लोग कोशिश कर रहे हैं, आप हमारे साथ बने रहिए, हम आपसे जुड़ेंगे।
हेलो,
विजय गुप्ता जी,
ठीक है।
प्रधानमंत्री ने आर्थिक पैकेज की घोषणा की और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस करके किस क्षेत्र को कितनी कितना पैकेज दिया जाएगा इसके बारे में बता रही है, लेकिन बावन दिन हो गए हैं, अब मजदूरों मजदूरों के लिए जो प्रवासी मजदूर है, गरीब तबका है, उनके लिए पैकेज की घोषणा की गई, लेकिन रेहड़ी लगाने वाले को दस हज़ार का लोन दिया जाएगा। इस वक्त उन्हें लोन की ज़रूरत है या आर्थिक मदद की?
देखिए, ऐसा है कि पहले आप इस बात को अच्छी तरीके से समझ लीजिए कि ये जो हमारे सामने जो परिस्थितियाँ आई हैं, उस परिस्थिति में हर वर्ग को, हर वर्ग के साथ न्याय हो। उसमें एक प्रमुख वर्ग ये है कि दिहाड़ी मजदूर लोगों को काम को स्टार्ट करने के लिए ये दिया गया है दस हज़ार रुपया। वो दस हज़ार रुपया का, दस हज़ार रुपया लेकर के अगर काम को स्टार्ट करते हैं तो
नहीं, उन्हें मदद नहीं की जा रही है, उन्हें लोन लोन मिलेगा उन्हें।
ये मदद ही है। देखिए, आज जिसके पास किसी भी व्यक्ति के हाथ खाली है और वो उसको काम भी नहीं है, तो स्वाभाविक रूप से आप उसकी मदद किस रूप में करेंगे? मदद रूप इस रूप में करेंगे, भाई दस हज़ार रुपया दे दें उनको, तो दस हज़ार रुपया अगर उनको ऐसे दे देंगे तो दस हज़ार रुपया ख़त्म हो जाएगा, तो फिर आपसे मांगेंगे। सवाल यहाँ है कि हम किस तरीके से वर्क कल्चर को, हम जो है कर्म संस्कृति को कैसे भी बढ़ावा दें, क्योंकि हमारा जो सिस्टम है आज, जो हमारे सामने चैलेंजेस है, how to restart restart the industries, how to restart the business and how to restart the business supply chain. तो अब किसी भी ऐसे ऐसे आप देख रहे हैं कि दिहाड़ी मजदूर को अगर दस हज़ार सारे दिहाड़ी मजदूरों को अगर दी जाए तो आप सोचिए कि वो दस हज़ार लेकर के जब काम स्टार्ट करेंगे तो स्वाभाविक रूप से उससे वो रेवेन्यू रीजनरेट करेंगे, अपने लिए वो करेंगे, फिर उसको वो मल्टीप्लिकेशन करते करते वो अपने पैर पे खड़े हो जाएँगे और स्वावलंबी हो जाएँगे। और यही प्राइम मिनिस्टर का मिशन था कि किस तरीके से हम आत्मनिर्भर भारत को बनाएं। अगर भारत आत्मनिर्भर होगा तभी जब हमारे दिहाड़ी मजदूर आत्मनिर्भर होंगे, तभी जाकर के भारत आत्मनिर्भर का सपना पूरा होगा।
जी हाँ, आप कह रहे हैं भारत आत्मनिर्भर होगा तो दिहाड़ी और जो छोटे व्यवसायी है या फुटपाथ पर दुकान, जी हाँ, तो उनको आत्मनिर्भर करने के लिए उनको लोन देने की बजाय से एक प्रकार से आर्थिक मदद अगर देते हैं तो ज़्यादा सहूलियत होती है।
नहीं, वो आत्मनिर्भर होंगे तभी भारत आत्मनिर्भर होगा।
इस पर हम बात करेंगे, लेकिन हम इस बार MEGHALAYA की ओर रुख करेंगे। James Sangma, food and civil supply minister, हमारे साथ जुड़ चुके हैं। क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं जेम्स संगमा?
हाँ
जेम्स संगमा, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं?
हेलो,
नहीं लग रहा है काम।
हाँ, एक्चुअली कभी आती है आपकी आवाज़, कभी नहीं आती। यहाँ पे थोड़ा सा नेटवर्क का थोड़ा प्रॉब्लम है।
जी हाँ, नेटवर्क का तो प्रॉब्लम है और पूरा देश इस वक्त बड़े प्रॉब्लम में है।
हम्म।
इस बीच इस बीच MEGHALAYA सरकार ने दो बिल पास कर दिए हैं। आ, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? हाँ, MEGHALAYA कैबिनेट ने आज दो बिल पास किए हैं, क्या आप उस पर थोड़ा प्रकाश डालेंगे?
जी जी। तो आम, आज मैं ये एग्रीकल्चर का आज आ, जो एग्रीकल्चर मार्केटिंग क्या कहते हैं इसको, फार्मर्स मार्केटिंग प्रोड्यूस करके एक आ, हम लोगों ने एक अमेंडमेंट बिल लेके आए हम लोग। तो आ, ये एपीएमसी करके जो पहले से ही एक आ, केंद्र सरकार की तरफ से काफ़ी सारा कुछ आ, इस इस विषय में मार्केट रेगुलेट करने के लिए हम लोग एक ये लेजिस्लेशन पहले से आया हुआ है, आपको पता होगा इसके बारे में। तो ये आज हमने लागू किया है MEGHALAYA क्षेत्र, MEGHALAYA स्टेट में आज।
जी हाँ, जेम्स संगमा, MEGHALAYA MEGHALAYA जो मॉडल अपना रहा है कोरोना वायरस के खिलाफ जंग लड़ने के लिए, वाकई काबिल तारीफ है। सत्ता और विपक्ष दोनों मिलकर इस वक्त राजनीति को छोड़ के दो बार आप लोगों की मीटिंग हो चुकी है और सब इसमें सहयोग कर रहे हैं, इस पर थोड़ा प्रकाश डालिए।
I am sorry, क्या दोबारा बताएंगे?
जी हाँ, MEGHALAYA में सत्ता रूलिंग और ऑपोजिशन,
जो हमने यहाँ पे जो सिस्टम सेट किया है।
हाँ, रूलिंग और ऑपोजिशन ने जो जो उदाहरण पेश किया है इस संकट काल में राजनीति को भुलाकर MEGHALAYA को कोरोना संक्रमण से बचाने के लिए ये तारीफ हो रही है इसकी, इसके बारे में थोड़ा बताइए।
जी, ये हमारा सोच है और मेरे ख्याल से पूरे देश में ऐसे ही सोच चल रहा है कि यहाँ पे आ, आ, क्या कहते हैं पॉलिटिक्स या पॉलिटिकल पार्टीज़ ये इम्पोर्टेंट नहीं है। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ यहाँ पे ये है कि हम सबको एक साथ मिल के काम करना है, वरना हम इस कोविड जैसे एक बीमारी के खिलाफ हम लोग कामयाब नहीं रहेंगे। तो वैसे ही MEGHALAYA में आज जो कंसल्टेशन प्रोसेस है कि हम लोग हमेशा जो हमारे ऑपोजिशन के भी लीडर्स हैं उनसे भी हम लोग उनके सजेशंस ले रहे हैं। जैसे कल ही हमारा एक मीटिंग हुआ था MEGHALAYA लेजिस्लेटिव असेंबली में, जहाँ पे ऑपोजिशन के मेंबर्स ने बहुत अच्छे सुझाव दिए। और मैं सोचता हूँ कि ये सिर्फ MEGHALAYA ही नहीं, ये मेरे ख्याल से पूरे देश में आज सब लोग एकजुट होकर आज काम कर रहे हैं। लेकिन मैं बहुत शुक्रिया शुक्रिया देना चाहूँगा जो सारे विधायक हैं, जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, ऑपोजिशन हो या रूलिंग के हो, सबके सुझाव बहुत अच्छे अच्छे आए हैं। वैसे इसी की वजह से हम लोग कामयाब रहे हैं MEGHALAYA में एक हद तक।
जेम्स संगमा, थोड़ी देर पहले प्रोग्राम शुरू होने से पहले केंद्रीय वित्त मंत्री का प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रहा था, उन्होंने पूर्वोत्तर भारत को लेकर भी ये कहा है कि किसानों के लिए तो घोषणाएं हुई है, 85% जो किसान है, फार्मर है, छोटे और लघु किसान है, वो देश की अर्थव्यवस्था में बड़ा योगदान दे रहे हैं। और पूर्वोत्तर राज्यों में, पूर्वोत्तर राज्यों में जो है बैम्बू, अदरक, जिंजर, गार्लिक, इन सब की बहुत संभावना है। इसको लेकर भी उन्होंने कहा है फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को यहाँ में बढ़ाया जा सकता है, इस पर भी उन्होंने फोकस डाला है और इसके ऊपर भी पैकेज की घोषणा की है। और MEGHALAYA में जहाँ तक हमें मालूम है, सबको मालूम है कि MEGHALAYA में हर्ब्स का बहुत बड़ा भंडार है, वहाँ के प्राकृतिक रूप से मिला है वहाँ पे। और फूड प्रोसेसिंग को लेकर किस तरह की तैयारियाँ की जा सकती है सांगमा?
नहीं, आपने बिल्कुल सही कहा कि MEGHALAYA में काफ़ी भंडार है। अगर हमारे यहाँ पे सिर्फ प्राकृतिक सौंदर्य ही नहीं बल्कि हमारे यहाँ पे काफ़ी सारा स्कोप है हर्ब्स के लिए, जैसे आपने कहा, क्योंकि बायोडाइवर्सिटी काफ़ी रिच है यहाँ पे। और आज हम केंद्र सरकार की तरफ से हम, हम लोग बहुत शुक्रगुजार हैं कि केंद्र सरकार ने इस बात पे अलग से ध्यान दिया है, जो कि जो सिर्फ खेती बाड़ी ही नहीं कर रहे बट बल्कि जो इस फील्ड में चाहे फ्लोरिकल्चर हो चाहे मेडिसिनल प्लांट्स हो, इस फील्ड में भी काफ़ी सारा आज फोकस जा रहा है केंद्र सरकार की तरफ से। और हमारा सोच है कि MEGHALAYA इस इस क्षेत्र में काफ़ी आगे हम लोग इसका फ़ायदा उठा के हम लोग अपने लोगों के लिए और देश के लिए हम लोग काफ़ी सारा काम कर पाएंगे।
जी हाँ, अभी पीडीएफ सिस्टम के पीडीएफ सिस्टम के जरिए जो लोगों को सहायता मिलनी चाहिए, पूर्वोत्तर राज्यों की अलग, पूर्वोत्तर के अलग-अलग राज्यों की बात करें तो अभी भी ये सिस्टम पूरी तरह से काम नहीं कर पाया है। MEGHALAYA की क्या स्थिति है?
मैं ऐसे नहीं कहूँगा कि काम नहीं कर पाया है। जो टारगेटेड पीडीएस सिस्टम है अभी, मुझे मैं दूसरे स्टेट्स के बारे में कुछ कमेंट नहीं करना चाहूँगा, लेकिन MEGHALAYA में अब तक हमारे यहाँ पे काफ़ी कामयाबी से हम लोग इसको लागू कर पाए हैं। और अभी हम लोग क्या कहते हैं MEGHALAYA में जो इसको और स्ट्रेंथन करने के लिए हम हमने अभी तक ई पॉस जो कि electronic point of sale machine है वो भी हम लोग लागू करने जा रहे हैं। तो मेरे ख्याल से अभी तक हाल फिलहाल जो सिस्टम चलता आ रहा है और केंद्र सरकार की तरफ से जो हमें मदद मिल रही है, तो अभी तक हमारे यहाँ पे इतनी दिक्कतें नहीं आई है इम्प्लीमेंटेशन में।
जी आप बोल रहे हैं दिक्कतें नहीं आई, लेकिन MEGHALAYA का जो ज्योग्राफिकल सिनेरियो है, भौगोलिक परिस्थितियां हैं, बहुत अंदर अंदर तक गांव है, दुर, दुर्गम इलाके हैं, वहाँ वो मैं वो अगर किसी मार्केट में आ, आना चाहते हैं तो आज भी उनको पैदल चलना पड़ता है, आठ घंटा, नौ घंटा, दस घंटा, इस तरह की भी स्थितियाँ हैं। उन लोगों तक कैसे पहुँच रहे हैं MEGHALAYA, जो सरकारी सिस्टम है और जो भी उनकी सुविधाएँ मिलना चाहिए वो सुविधाएँ कैसे पहुँचा रहे हैं आप लोग?
नहीं, अभी फ़िलहाल में जो आप बता रहे हैं ऐसी दिक्कतें हमारे यहाँ पे, खैर ये सिर्फ MEGHALAYA ही नहीं, मेरे ख्याल से जैसे आपने कहा कि उत्तर पूर्वी क्षेत्र में सब जगह ही ऐसे दिक्कतें तो आती ही हैं, लेकिन पहुँचाने में दिक्कतें नहीं आ रही। शायद लोगों को पहुँचने में पीडीएस तक, क्योंकि हर गांव में ही पीडीएस सिस्टम है वैसे तो अभी, और वैसे हमें जैसे कि अभी जैसे आपने बताया कि दिक्कतें आ रही है, लोगों को 10 किलोमीटर चल के आना पड़ता है। ये एक्चुअली 10 किलोमीटर आपने कुछ ज़्यादा ही बोल दिया, ऐसे तो स्थिति नहीं है अभी MEGHALAYA में।
जी हाँ, हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार रविशंकर रवि जुड़े हुए हैं, वो आपसे कुछ पूछना चाहते हैं।
आ, संगमा साहब नमस्कार।
हाँ प्लीज़। हाँ रवि जी नमस्कार।
आ, मैं ये जानना चाहता हूँ कि MEGHALAYA में जैविक खेती होती रही है और जैविक खेती के प्रोडक्शन बढ़ाने की काफ़ी संभावना है और आज के दिन में जो जैविक खेती है उसकी उसकी जो उपज है आ, उसकी उसकी मांग भी इंटरनेशनल लेवल पर बढ़ रही है। आ, क्या इसको लेकर और अभी जो केंद्र सरकार ने जो घोषणा की है किसानों के लिए और इस तरह की खेती एग्रीकल्चर के क्षेत्र में, तो इस मौके का उपयोग आप MEGHALAYA के लिए कर सक रहे हैं क्या? कोई योजना है क्या आपके पास?
रवि जी मैं क्षमा चाहता हूँ, जो आपने कहा जैदी खेती, मतलब इसका आपका कहने का मतलब क्या हुआ? जैदी
Organic farming sir, organic farming और सेंट्रल सेंट्रल गवर्नमेंट की जो स्कीम्स है
Organic farming.
ऑर्गेनिक फार्मिंग, ठीक है,
वो आपको फिनेंशियल सपोर्ट भी दे रहे हैं, तो ऑर्गेनिक फार्मिंग के लिए आपके पास बहुत सारा अपॉर्चुनिटीज है, अपार संभावना है। रवि जी चाहते हैं कि क्या इसको इंटरनेशनल लेवल तक ले जाने के लिए आपकी सरकार प्रयास कर रही है?
बिल्कुल बिल्कुल। ऑर्गेनिक फार्मिंग जैविक जो आप बात करें खेती की, आ, हमारे यहाँ मतलब भगवान की दुआ से यहाँ पे जो भी खेती चलती है मैक्सिमम जो परसेंटेज है यहाँ पे ऑर्गेनिक फार्मिंग ही चल रहा है वैसे भी, और इसको इंटरनेशनल लेवल पे ले जाने की हमारी इच्छा है बहुत ही। हम लोग इसके इसके तरफ हम लोग प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि अभी इंटरनेशनल मार्केट में इसका बहुत डिमांड है। और यहाँ पे हमने काफ़ी सारा पॉलिसी भी हम लोगों ने लागू किया है जो कि ऑर्गेनिक फार्मिंग के लिए हम लोग जो इंकरेजमेंट हम लोग दे सकते हैं फार्मर्स को, हम लोग दे रहे हैं अभी। खैर ये मेरा डिपार्टमेंट नहीं है वैसे फार्मिंग एग्रीकल्चर का, लेकिन इतना मुझे पता है कि गवर्नमेंट की तरफ से हम लोग ऑर्गेनिक फार्मिंग जो कि जैदी खेती है इसको बहुत इंपॉर्टेंस दे रहे हैं अभी।
जेम संगमा, डिपार्टमेंट तो टूरिज्म का भी नहीं है आपका, लेकिन मैं आप, चूंकि आप उपलब्ध है इसलिए मैं आपसे ही सवाल करूंगा। सिक्किम जो है, सिक्किम में इस तरह की व्यवस्था करने की सोची जा रही है कि टूरिज्म को फिर से शुरू किया जाए, पर्यटन उद्योग को, और उनका कहना है कि सिर्फ नॉर्थ ईस्ट के लोगों को ही इसमें शामिल किया जाए। अगर कोई टूरिस्ट आना चाहेगा तो फिलहाल नॉर्थ ईस्ट से ही आएंगे, और सिक्किम ग्रीन जोन है, नॉर्थ ईस्ट भी ग्रीन जोन में ही है, तो क्या इस तरह से की कोई संभावना दिख रही है आपको? क्योंकि MEGHALAYA का सबसे बड़ा रेवेन्यू जो है पर्यटन क्षेत्र से ही आता है, टूरिज्म सेक्टर से आता है। क्या MEGHALAYA में इस पर लेकर अगले दो तीन महीने में कोई योजना बन रही है? हालांकि आपका विभाग नहीं है, फिर भी मैं, चूंकि आप उपलब्ध है, आप प्रतिनिधित्व कर रहे हैं MEGHALAYA का, तो मैं आपसे कर रहा हूँ सवाल।
जी, जैसे सिक्किम ने कहा है कि जो पर्यटन पर्यटक होंगे जो सिर्फ नॉर्थ ईस्ट से ही, उत्तर पूर्वी से ही क्षेत्र से ही आएंगे। जी, हम भी उसी से उसी में ही हम उस उस बात पे हम लोग सहमत हैं, क्योंकि हमारा भी सोच यही है कि अभी जो कोविड से जो लड़ाई चल रहा है उसके लिए अभी हमें काफ़ी सारे सैक्रिफाइसेस करने ही पड़ेंगे। और आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि MEGHALAYA में हमारे क्षेत्र में पर्यटन से ही हमें काफ़ी सारा रेवेन्यू मिलता है, उससे हमें बहुत बड़ा झटका या सदमा पहुंच रहा है। लेकिन फिर भी हमारे लिए हमारे लोगों की स्वास्थ्य और कोविड से हमें उनको बचा के रखना है, और इसके लिए हम लोग इसको सैक्रिफाइस एक तरह से देख लीजिए कि हम लोग अभी पर्यटन नॉर्थ ईस्ट के बाहर या या अगर मैं कहूँ कि रेड जोन एरिया से या ऑरेंज ऑरेंज जोन एरिया से वहाँ वहाँ से हम लोग पर्यटन का हम लोग उसको डिस्करेज करना चाहते हैं अभी।
जय जेम संगमा, हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं जानता हूँ आपके आगे भी मीटिंग है, आपने समय दिया हमें, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जेम जेम संगमा को आप लोग सुन रहे थे, मैं MEGHALAYA के आपूर्ति मंत्री हैं और वो कह रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि आपूर्ति विभाग अच्छी तरह से काम कर रही है और पीडीएस सिस्टम वहाँ पे दुरुस्त है।
बहुत धन्यवाद, thank you.
दुलू अहमद, ASSAM में पीडीएस सिस्टम को आप कितना मार्क्स देंगे अभी तक? लॉकडाउन के पीरियड में बहुत कुछ उभर के सामने आया है।
देखिए, अभी जो ये पीडीएस सिस्टम है ASSAM को, तो अभी इस हालात में आपको इसका पॉजिटिव नेगेटिव बात बताना अभी इस हालात में ठीक नहीं होगा। अभी मैं हाँ,
मैं आपकी थोड़ी मदद कर दूं? कृषि मंत्री बार बार इंक्वायरी की इंक्वायरी की बात कर रहे हैं और इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जो राहत सामग्री वितरण है और कैश की बात है उसमें बहुत बड़ा घोटाला हुआ है। वो बार बार कह रहे हैं कि इंक्वायरी होगी, जो गलत बेनिफिशियरी थे उनसे पैसा वापस लिया जाएगा।
तो
नहीं,
लेकिन वो पीडीएफ
नहीं
वो पीडीएफ का नहीं है, प्रधानमंत्री कृषि सम्मान निधि योजना की है,
का नहीं है ना, वो तो एग्रीकल्चर का है।
जी हाँ, उसमें भी है, लेकिन राशन राशन
ठीक है, कोई कोई भी कोई एक स्कीम, हाँ
राशन में नहीं कहीं है, पीडीएस सिस्टम है नहीं कहीं नहीं।
राशन में भी गड़बड़ी हुई है। हमने ही न्यूज़ चलाया, हमने आप पहले भी दिखाया, अगर किसी को 20 किलो मिला है तो उसको 15 किलो दिया जा रहा है।
नहीं नहीं देखिए रंजीत जी, रंजीत जी स्कैंडल स्कैंडल सब में हुआ है। ये आप दिन आप अभी विजय जी इसको डिनाई कर सकते हो अलग बात है, लेकिन स्कैंडल हर स्कीम में हुआ है। अभी मैं अभी जो आप कृषि मंत्री का बात बोल रहे हैं, कृषि मंत्री को एक्टिव पहले से होना चाहिए था, लेकिन कृषि मंत्री अभी एक्टिव हो गया, आज हाजिर गया था। अब कुछ देर पहले का बात है, पूरा किसानों को मिलेंगे, वहाँ पे खेत कैसे चल रहा है, वहाँ पे जाके पूरा सिचुएशन क्या हो रहा है सब देख रहा है।
जी
ये पहले से करना चाहिए था। अभी जो आप पीडीएस सिस्टम का बात बोल रहे हैं, पीडीएस सिस्टम का अभी इस हालत में इस टाइम में आप बोलने नहीं सकेंगे।
जी
इसका आपको पॉजिटिव या निगेटिव जो भी सामने आएँगे और उसके लिए आपको कुछ दिन रुकना पड़ेंगे। हाँ, क्योंकि अभी जो अब ये जो कोरोना का जो अभी ये चल, चल रहा है अभी कल शायद फिर इसको एक्सटेंड करेगा या एक्सटेंड नहीं करने से भी कुछ कुछ गाइडलाइन दे के फिर उसको अनाउंस करेंगे। तो अभी आप एक बात देखिएगा, अभी कोरोना से थोड़ा पहले जितना डर था आदमी का, अभी थोड़ा दिने डे बाय डे कमती होके जा रहा है, सबको मालूम हो गया।
जी
और ये बात न्यूज़ में भी बताना चाहिए आप लोग को कि कोरोना में जो डेथ होता है परसेंटेज ओनली टू परसेंट है। ऐसे नॉर्मली आप वर्ल्ड वाइड देखिएगा, जो कोई भी बीमारी है मरने का परसेंटेज दो परसेंट थ्री परसेंट ऐसे रहता है। लेकिन ये कोरोना अभी मैं वर्ल्ड का बात नहीं बोलूँगा, मैं भारत का बात ही बोलूँगा। भारत में ये एक अभी एक राजनीतिक राजनीति का तरफ जा रहा है ये। हाँ, ये बात को आपको मानने पड़ेंगे। देखिए अभी उस दिन फैंसी बाजार में अचानक 25 कोरोना पॉजिटिव निकल गया, अचानक निकल गया पच्चीस पंद्रह, तो पंद्रह एक दिन में निकल गया।
पंद्रह पंद्रह निकले थे। जी।
इस तरफ से कोरोना कोरोना पॉजिटिव पेशेंट और भी बहुत है, कोई कोई टेस्ट नहीं, हजारों मिल जाएँगे आपको,
टेस्ट नहीं हुआ है उतना।
जी हाँ।
कोई टेस्ट नहीं हुआ है, किसी का हो गया अच्छा भी हो गया, उसने टेस्ट भी नहीं किया, ऐसा भी हो सकता है किसी का कोरोना पॉजिटिव था उसको टेस्ट नहीं किया, लेकिन चौदह पंद्रह दिन बाद अच्छा, ऐसा भी केस आएगा आप लोग का सामने।
हम्म। हुआ है।
तो एक प्रकार से कोरोना अभी जो कोरोना महामारी है एक प्रकार से नॉर्मल हो गया, रोड आज रोड निकल आया, अभी रोड में जनता निकल के आ गया, क्योंकि अभी इस तरफ से रहने से अगर ये सेंट्रल गवर्नमेंट अगर कुछ भी स्कीम नहीं निकालेंगे नहीं निकालेंगे अभी, तो बाद में जब आदमी खाने नहीं सहेगा तो टू परसेंट आदमी बीमारी में मर रहा है, नहीं अब, अब जब खाने के लिए खा कुछ नहीं मिलेगा तो परसेंटेज ज़्यादा हो जाएंगे।
जी।
इसलिए केंद्रीय सरकार को अभी पूरा ध्यान देना है कि क्या क्या स्कीम करने से, क्या क्या स्कीम लागू करने से, कहाँ पे कौन सा स्कीम में स्कैंडल नहीं हो सकता है, ये सब पूरा ध्यान देना चाहिए। ये सिर्फ
शायद इसीलिए इसीलिए प्रधानमंत्री ने जो 20 लाख करोड़ के पैकेज की घोषणा की है। निर्मला सीतारमन पिछले तीन दिनों से तीन दिनों से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर उसका फ्रैक्शन बता रही है चरणबद्ध तरीके से।
देखिए, मैं गो
वो पिछले दो दिनों से वो किसानों को लेकर ही व्यस्त थी, आज भी उन्होंने किसानों के लिए बात कही। एकदम छोटे किसान और मझोले किसान जो है वो 85 परसेंट ज़मीन उनके पास है, ऐसा उन्होंने कहा। और उनके लिए लोन की व्यवस्था की जा रही है, किसान क्रेडिट कार्ड के ज़रिए भी उन्हें दो लाख का लोन दिया जाएगा। लेकिन लोन की, विजय जी, लोन की बात कही जा रही है, मैं एक बार फिर कहता हूँ, मदद की बात नहीं कही जा रही है, लोन तो चुकाना होगा।
देखिए मैं दोबारा नहीं, देखिए पहले तो दो, एक दो बात का उत्तर दे दें। अभी जैसे पीडीएस की आपने चर्चा की थी, देखिए हमारी सरकार ने पीडीएस में जो भी स्वाभाविक रूप से कुछ कमियां सिस्टम में रहती है, तो टेक्नोलॉजी ड्रिवन सिस्टम की उसके रिफॉर्म्स के लिए कल जो है वित्त मंत्री ने ये स्पष्ट रूप से ये वर्ड उन्होंने यूज़ किया था कि पीडीएस जो राशन सिस्टम है टेक्नोलॉजी ड्रिवन सिस्टम करेंगे, और नेशनल पोर्टेबिलिटी की बात भी की थी जो कि कुछ दिनों से चर्चा में है।
जी। जी। जी।
तो ये 2020 तक का एक डेडलाइन दिया हुआ कि अगस्त 2020 के अंदर में नेशनल पोर्टेबिलिटी जो है इसको इंश्योर करें ताकि one one ration card one India one ration card ये हम कर सकें। ये पीडीएस के बारे में। अब दूसरी बात स्कैंडल के बारे में आप जो कहते हैं, देखिए आज के डेट में इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है कि हमारे पास में चैलेंजेस कई तरह के हैं।
जी हाँ।
चार पांच तरह के चैलेंजेस मैं आपको बताऊं, जैसे कि आज कोविड आने के बाद में एक तो लिक्विडिटी का क्रंच आया, दूसरी क्या है कि अनएम्प्लॉयमेंट है, जॉबलेस लोग हो रहे हैं, तीसरा है कि how we restart the business and industries, और ओवरकम टू फियरफुलनेस में एक जो भय समाया है लोगों के अंदर में, उस भय से कैसे उबर करके आए। तो ये स्वाभाविक रूप से आज स्कैम की बात करने के लिए निश्चित रूप से हमारी सरकार जो है इनोवेटिव आइडियाज़ और एक्सेल्स हम किस तरीके से मन इसको एक्सेल कर सकें, मन हमको अपने सिस्टम को जो भी है whatever the system that to be relooked, उसको रीलुक्ड करने के लिए भी फाइनेंस मिनिस्टर ने कल ये बात कहा कि हम ऐसा करें कि इफिशियंट सिस्टम और ऐसा नया सॉल्यूशंस भी लेकर के आए। उसीलिए उन्होंने ये बात कही कि new solution for the IT work, for the businesses, for the government, for the service sectors. ये तीनों सेक्टर्स में हम ये नई टेक्नोलॉजी के माध्यम से ये जो सारी चीज़ें कभी कभार कहीं कदा यदा कदा सुनने को मिलती है। ASSAM के अंदर मैं एकदम दावे के साथ कहता हूँ कि राशन वितरण में चाहे वो राशन कार्ड वाले को या बिना राशन कार्ड वाले को जो वितरण हुआ है, देखिए इतनी बड़ी ये बात है कि आज इतने लोगों को तीन करोड़ बीस लाख की पॉपुलेशन में आपको फ्री राशन कार्ड देना है, तो स्वाभाविक स्वाभाविक रूप से एकाध कहीं कुछ आएगा, लेकिन वो चीज़ वो इशू नहीं है। इशू यहाँ पे ये है कि किस तरीके से आज हमारे सामने जो भी चैलेंजेस है, what ever the challenges, उसको ओवरकम आने के लिए हमें क्या-क्या करने की आवश्यकता है। और वित्त मंत्री ने आज सारे वर्गों का देखिए, आज किसान बोलिए, छोटे किसान बोलिए, मजदूर बोलिए, या जो प्रवासी श्रमिक हैं उनके लिए, जो रिहाड़ी वाले हैं उनके लिए, अब उनके लिए देखिए राशन की भी फ्री व्यवस्था कर रहे हैं। उनको मकान, अगर वो बेघर हो गए हैं तो उनको मकान करने के लिए भी रेंट में, अगर आप मकान नहीं खरीद सकते हैं तो रेंट, हाँ रेंटल भी पीपीपी मॉडल में आप मकान को तैयार करें, हम आपको भाड़े पर रहने के लिए देंगे।
कम कम किराए में मकान उपलब्ध कराना।
तो ये इतने जो गरीब और बेसहारा लोग हुए हैं उनके बारे में ये जो सोच है, जिसको हम नियत कहते हैं, ये नियत ही बताती है कि सरकार की इच्छा शक्ति और दृढ़ इच्छा शक्ति मजदूर, किसान, पुअर के साथ में भी है, जहां के हम एमएसएमई में भी हमने अनाउंसमेंट किया है।
जी हाँ।
लेकिन साथ साथ हर वर्गों का ध्यान रखा गया है और बहुत जो भी अनाउंसमेंट हुए हैं उसी अनाउंसमेंट में सभी लोग मिलकर के जुल करके आज आज राजनीतिक दल के होने के नाते मेरे CONGRESS के मित्र दुलू अहमद से भी मैं यही अपील करूंगा कि आप भी आगे बढ़ करके आइए और जो भी अनाउंसमेंट हुआ है उसका स्वागत कीजिए।
नहीं, मैं नहीं रंजीत, नहीं विजय जी, विजय जी स्वागत देखिए, मैं हाँ नहीं
और कहीं कोई लैकुना है सिस्टम में, कहीं कोई लौकना है तो आपका और हमारा दोनों का दायित्व होता है और समाज के सभी वर्गों का दायित्व होता है कि इस सिस्टम से हम एरर फ्री कैसे कर सकते
देखिए विजय जी, मैं थोड़ा देर पहले क्या बोला कि अभी इस सिचुएशन में अभी आपको बोला है अभी,
हैं। आपने बोला, इसलिए मैं आप आपकी बातों का इस सिस्टम में आलोचना से हम ऊपर चले जाएं, लेकिन इस सिस्टम के बाद ना, मैं तो आपको कहता हूं कि COVID19 के बाद पोस्ट कोविड 19 भी
हाँ तो इस इस सिचुएशन में आप लोग का बुराई भलाई पार्टी का कुछ नहीं बोल रहा। नहीं नहीं, आप लोग, आप लोग को एक विजय जी, आप लोग को एक बात में ध्यान देना चाहिए कि आप, आप अभी, आप, आप अभी वितरण का नहीं नहीं सुनिए ना, नहीं नहीं पॉजिटिवनेस सबका ही है, सबका सिर्फ इसमें कोई पार्टी बोल के नहीं है, पूरा पब्लिक का पॉजिटिवनेस दिखाई दे रहा है।
एक सकारात्मक, सकारात्मक भूमिका जो पॉजिटिवनेस है उसकी अगर आप करें तो देश आगे बढ़ेगा, क्योंकि देश आत्मनिर्भर होगा तो आप होंगे और हम होंगे।
हाँ हाँ तो इसमें नहीं नहीं अभी आप लोग एक, लेकिन आप लोग देखिए, आप लोग अभी केंद्र में भी आप लोग BJP का सरकार है, स्टेट में भी है, आप लोग का और एक चैलेंज आ रहा है, उसको आप लोग कैसे टैकल करेंगे, उससे उसका प्लानिंग कीजिए।
अगर देश कुछ नहीं होगा तो हमारे और आपके कुछ नहीं रहेगा, हम राजनीति करें कुछ लाभ नहीं होगा।
आप, आप अभी थोड़ी देर पहले बोल रहे थे कि वितरण में कोई गड़बड़ नहीं हुआ, घोटाला नहीं हुआ, ठीक है, वितरण में नहीं हुआ मैं मान लिया, तो आप लोग का प्रोडक्शन के लिए कुछ दिन बाद आप लोग का ऐसा हालत होगा, अब पूरा भारत का प्रोडक्शन बंद हो जाएगा कि कोई LABOUR काम नहीं कर रहा है। आप, आपको अगर चावल चाहिए, दाल चाहिए, वो कहाँ से मिलेगा? कहाँ से, अगर ये वेजिटेबल चाहिए, प्रोडक्शन कहाँ से होगा?
नहीं देखिए, प्रोडक्शन तो आप COVID19 में भी हुआ है।
प्रोडक्शन का पॉलिसी क्या है?
देखिए एग्रीकल्चर आउटपुट अगर आप देखें, रबी, रबी की, रबी की और खरीफ की दोनों की फसलों को आप देखें तो आया है।
आप लोग नहीं नहीं, आप लोग का अभी तक विजय जी, अभी तक आप लोग वितरण का बात बोल रहे हैं, सामान का बात बोल रहे हैं, लेकिन प्रोडक्शन कहाँ से होंगे?
नहीं, प्रोडक्शन तो हुआ है और प्रोडक्शन आगे होगा, प्रोडक्शन आगे होगा, क्यों, क्यों नहीं होगा आप बताइए।
नहीं, कोई पॉलिसी नहीं है आप लोग का। उस दिन पर नहीं, प्रोडक्शन का पॉलिसी क्या है?
आज पॉलिसी है ना, आज जो
अभी उस दिन प्रधानमंत्री ने 20 लाख का ये डिक्लेयर कर दिया, ठीक है, अच्छा है, अगर 20 लाख सही तरह
नहीं, आज दो लाख करोड़ रुपया जो क्रेडिट कार्ड के, किसान क्रेडिट कार्ड के थ्रू जो लोन दिए जाएंगे आपको,
ये लोन, अभी लोन इस सिचुएशन में आदमी मर रहा है, आप लोग लोन का बात कर रहे हैं।
नहीं, आ, नहीं, आ, आप, आपके हाथ में पैसा आएगा, आप काम करेंगे, आप उत्पादन करेंगे, खेती करेंगे, पैसा क्यों चाहिए?
आप रिलीफ देखिए, देखिए हर आदमी तो गलत नहीं, नहीं नहीं लोन
सरकार ने योजनाएं बना दी है और जमीनी स्तर पर इसको
तीस हजार करोड़ नाबार्ड को दिए,
नहीं विजय जी, इस,
कैसे
नाबार्ड के
इस,
लागू किया जाए
थ्रू।
इस समय में लोन का बात निकालने किसान।
इस पर हम चर्चा कर, करेंगे आगे। रवि रविशंकर रवि हम हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे भी पूछेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए।
ब्रेक के बाद मुद्दा में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ चर्चा में जुड़े हुए हैं वरिष्ठ पत्रकार रविशंकर रवि, दुलू अहमद CONGRESS के नेता हमारे साथ जुड़े हुए हैं और विजय गुप्ता ASSAM प्रदेश भाजपा के उपाध्यक्ष हमारे साथ जुड़े हुए हैं। इस वक्त हम सीधे रुख करेंगे सिलचर की ओर, जहां पर हमारे सहयोगी विक्रम सरकार है। विक्रम सरकार, आप कहां पे कहां पे हैं और क्या स्थिति है वहां की, क्योंकि बहुत सारे लोग ट्रेनों से बसों से लौट रहे हैं, थोड़ी जानकारी साझा कीजिए।
हाँ रंजीत, अभी फिलहाल हम लोग आईएसबीटी सिलचर में खड़े हैं और जैसा कि हम जानते हैं कि आज एक स्पेशल TRAIN चेन्नई से भैरवी के लिए आई थी, जो मिजोरम का है, भैरवी जो एरिया है, वहां से आप बदरपुर जो जंक्शन है, बराक वैली का सबसे बड़ा जंक्शन है, वहां पे 46 लोग उतरे हैं आज बदरपुर में, जहां से तेरह लोग करीमगंज के थे और नौ लोग कछार के थे। और हमको अभी आईएसबीटी सूत्रों से जो खबर मिली है, ये बोलना बहुत ही जरूरी बनता है कि एवरी डे हर रोज अलग अलग जगह से हर जिले में लोग आ रहे हैं और आज सिलचर में अभी तक 78 लोग आ गए हैं। टोटल स्क्रीनिंग जो हुई है 84 लोगों की आज स्क्रीनिंग हुई है और 69 लोगों का आज स्वैब कलेक्शन हुआ है जो मेडिकल कॉलेज में भेजा गया है, वही अकेला सिर्फ आईएसबीटी से हुआ है। कछार के 21 लोग आए हैं, हैलाकांदी के तीन लोग यहाँ पे आए हैं और करीमगंज के 42 लोग आए हैं और दूसरे जो जिले हैं वहां से तीन लोग आए हैं। तो रंजीत, कुल मिला के यही बात है कि हर रोज आ, लोगों की आवाजाही शुरू है। हालांकि ये डेफिनेट बात है कि जो लोग फंसे हुए हैं दूसरे राज्यों में, आ, अपने घर, घर जो होम टाउन है, होम स्टेट है, उस पर डेफिनेटली वो लोग आएंगे। लेकिन ये एक चैलेंजिंग मुद्दा भी है, because अगर एक भी चूक होती है और एक भी केसेस ऐसे आता है तो हम समझ सकते हैं, जैसे हमने छह तारीख का जो केस देखा था, अजमेर शरीफ से आई थी जो बस, उसमें से कितना लेवल इंक्रीज हो गया था, तो वो डर भी एक लोगों के दिल में है। सो आ, उसी आ, को मद्देनजर रखते हुए रंजीत, प्रक्रियाएं बहुत जोर शोर से चल रही है और 18 तारीख को बहुत ज्यादा एक चैलेंजिंग टाइम होगा पूरे प्रशासन के लिए, बराक वैली के जो तीनों जिले के जो प्रशासन है उनके लिए, क्योंकि बहुत ही भारी मात्रा में वहां पे लोग बदरपुर जंक्शन में उतरने वाले हैं। रंजीत।
जी हाँ, बिल्कुल चैलेंज तो है सामने और कहीं ऐसा ना हो कि कोई कोरोना संक्रमण अपने साथ ला रहा हो, इसीलिए वहाँ पे स्क्रीनिंग और चेकिंग सब कुछ दुरुस्त करना होगा। और जो सुनने में आया है कि कुछ लोग डरे हुए भी हैं, कहीं कोई जो बाहर से लोग आएंगे उनकी वजह से हमें कोई तकलीफ ना हो जाए, हम कहीं संक्रमित ना हो जाए।
हाँ रंजीत, ये एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है क्योंकि लोग डरे हुए तो हैं। फैंसी बाजार की घटना के बाद और ज्यादा लोग डर चुके हैं और जैसे आ, सरकार ने ये राय दिया है कि जो मैरिज हॉल्स हैं, क्योंकि देखिए किसी को पता नहीं था कि ऐसा एक महामारी आने वाला है, उसके लिए जो प्रशासन है या सरकार है वो तैयार पहले नहीं थी, लेकिन हर एक दिन गुजरते के बाद जितनी एक्सपीरियंसेस हो रही हैं तो हमारी तैयारी, जो सरकार की तैयारी है, प्रशासन की तैयारी है, वो चल रही है। और अभी जितना ज्यादा लोग आ रहे हैं उतना ही जो क्वारंटीन सेंटर्स की जो नंबर्स हैं वो बढ़ाई जा रही है। कछार जिले की अगर बात करें या बराक वैली की अगर बात करें तो लोग, जो लोकल लोग अभी यहाँ पे रह रहे हैं, उनके दिल में ये डर है कि सरकार ने ये तो कहा है कि जो मैरिज हॉल्स हैं उसको क्वारंटीन सेंटर में कन्वर्ट किया जाएगा और लोगों के दिल में ये डर है अगर क्वारंटीन सेंटर कन्वर्ट किया जाएगा, हालांकि क्वारंटीन सेंटर कर दिया गया है, वहां पे अगर लोग वहां पे उनको क्वारंटीन करके रखा जाएगा और और खुदा ना खास्ता अगर कोई केस आता है तो पूरे एरिया के 500 मीटर्स को कंटेनमेंट जोन बनाया जाएगा। तो लोगों का ये भी एक डर है, लेकिन प्रशासन बार बार ये अनुरोध कर रही है, सरकार बार बार लोगों से अनुरोध कर रही है कि ये हमारे लोग हैं, हमारे घर के लोग हैं, आपके भाई बहन हैं, हमारे भाई बहन हैं, तो अभी एक साथ मिलकर सबको हेल्प करना होगा। और ये जो परिस्थिति किसी के साथ कभी भी आ सकती है, तो इस इस टाइम पे किसी को मतलब अलग करके ना देखा जाए, हर एक दूसरे का हाथ पकड़ के हमें इस समय मुकाबला करना पड़ेगा। रंजीत।
जी बिल्कुल, इन तमाम जानकारियों के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद विक्रम। तो विक्रम सरकार सिलचर से बता रहे थे, बराक घाटी की हालत बता रहे थे। लोगों के मन में डर तो है क्योंकि भारी संख्या में लोग वहाँ बाहरी राज्यों से लौट रहे हैं और एक नई समस्या उत्पन्न हो सकती है अगर कोई भी लापरवाही बरती गई। अ, मैं फिर विजय जी के पास आना चाहता हूँ। लापरवाही तो नहीं कहूँगा, सरकार ने योजनाएं अच्छी बनाई है।
नहीं, इसमें मैं एक कहना चाहूँगा, जो उन्होंने आशंका जाहिर की है उस आशंका को निर्मूल करने के लिए हम अपनी व्यवस्था की बात कर रहे हैं कि अभी जैसे लोग बाहर से आ रहे हैं तो स्वाभाविक रूप से जैसे उन्होंने कहा कि सारे सिलचर के सारे विवाह भवन को क्वारंटाइन सेंटर में तब्दील किया जाएगा, ऐसा नहीं।
जी। जी।
हमारा प्लान ये है कि डिसेंट्रलाइज करने का। अगर 126 विधानसभा है तो प्रति विधानसभा में जो हमारे एम एल एज हैं, जो भी हैं किसी भी दल के हों, वो चेयरमैन रहेंगे और उनके साथ में एक व्यक्ति को चेयरमैन के साथ में वो क्वारंटाइन सेंटर्स की पूरी माने ए टू जेड जो भी व्यवस्थाएं हैं, खाने का है, कैसे क्या करना है, कैसे रहना है, सोशल डिस्टेंसिंग वगैरह की, और कैसे मतलब ये चीज़ स्प्रेड नहीं हो तो उसी को डिसेंट्रलाइज करेंगे।
जी।
सपोज के जो लोग आएँ और उनको अगर हम एक एक असेंबलीज के कॉन्स्टिट्यूएंसी लेवल पे अगर लेकर के जाएंगे तो स्वाभाविक रूप से आप देखेंगे स्प्रेड होने के चांसेस कम रहेंगे। और पीपुल पार्टिसिपेशन के माध्यम से ठीक है, सरकार अपना काम कर रही है, जब बहुत ज़्यादा लोग आएंगे तो स्वाभाविक रूप से सरकारी मशीनरी के साथ साथ में पब्लिक सिविल सोसाइटीज़ के लोग भी आगे बढ़ कर के आवें, वो किसी भी राजनीतिक दल के हों, और इन सारी व्यवस्थाओं में आपस में एक तरह से समन्वय और सहयोग के माध्यम से इसको जो है हम करेंगे।
जी हाँ, बिल्कुल। और इस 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 क्षेत्र में ASSAM सरकार बहुत अच्छा काम कर रही है और पूर्वोत्तर राज्यों की सरकार भी अच्छा काम कर रही है। आज ही त्रिपुरा में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से भेजे गए उच्च अधिकारी हेल्थ डिपार्टमेंट के पहुंचे थे, उन्होंने वहां जायजा भी लिया था। तो इस तरह का इस तरह की कार्रवाई जारी है। हेल्थ डिपार्टमेंट और हेल्थ रिलेटेड इशू जो है वो सरकार और पब्लिक के सहयोग से लगभग ठीक चल रहा है और उम्मीद करते हैं कि ठीक चलेगी। लेकिन मूलभूत समस्या जो उत्पन्न हुई है वो फिर वही है, आर्थिक गतिविधियों को लेकर। रवि जी, दिल्ली में बहुत बड़ी बड़ी स्कीम बनी और राज्यों के लिए घोषणाएं की जा रही है, हर वर्ग को समेटा जा रहा है। लेकिन पहले के जो एक्सपीरियंस है, आप पत्रकार बहुत दिनों से पूर्वोत्तर राज्यों को नज़दीक से देख रहे हैं, क्या आपको लगता है कि इनके इम्प्लीमेंटेशन में सही मायने में स्मूथली आगे बढ़ेगा? क्योंकि जो भी स्कीम आती है उसके बाद हेडलाइन क्या होता है, आप छापते हैं पेपर तो आपको मालूम होगा।
देखिए, पूर्वोत्तर के साथ सबसे बड़ी विडंबना यही रही है कि केंद्र सरकार की तरफ से जो पैकेज आते रहे हैं और हम लोग लगातार पैकेजों के बारे में सुनते रहे हैं। मनमोहन सिंह के समय में कई पैकेज की घोषणा हुई, अटल बिहारी वाजपेयी के समय में कई पैकेज की घोषणा हुई, उसके पहले भी पैकेज की घोषणा हुई थी जब मोरारजी देसाई थे और जब यहाँ पर ASSAM गण परिषद की सरकार थी, उस समय भी पैकेज की घोषणा हुई थी और अभी जो मौजूदा सरकार है इसने भी पैकेज की घोषणा की है। नॉर्थ ईस्ट के ASSAM समेत सभी राज्यों की विडंबना ये रही है कि ये लोग इन जो राशि आती है, जैसे पर्यटन के लिए राशि आती है, तो पर्यटन के लिए आई राशि का उपयोग कहाँ होता है? होर्डिंग में, साइन बोर्ड में। पर्यटन के लिए जो हो जो इंफ्रास्ट्रक्चर, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर कि वहाँ तक जाने के लिए एक कम से कम काम चलने लायक एक सड़क तो अच्छी बेहतर सड़क हो जाए ताकि लोग वहाँ पर जा सकें। उस तरह से अन्य क्षेत्रों की भी बात अगर हम करें, एग्रीकल्चर की बात करें, फिशरी की बात करें, पैसा आ रहा, केंद्र से मदद राशि आ रही है, लेकिन उसको किस तरह से हम उपयोग करें। और अन्य राज्यों में, ASSAM में तो चूंकि मीडिया हर जगह पहुंच जाता है और ASSAM का मीडिया बहुत ही एक्टिव है, तो उसका थोड़ा सा असर भी पड़ता है। अन्य राज्यों में तो, अधिकांश राज्यों में तो स्थिति इतनी बुरी थी। मणिपुर का आप देखिए, नागालैंड का देखिए, दीमापुर से कोहिमा तक एक मुकम्मल सड़क नहीं है। और अभी जब सड़क बन रही है तो उसमें कितने तरह के प्रेशर आ रहे हैं, कितने तरह के डिमांड आ रहे हैं। पूरे नॉर्थ ईस्ट में जितना पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट से आया है, अगर उसका इम्प्लीमेंट होता ईमानदारी से, तो आज नॉर्थ ईस्ट की तस्वीर कुछ और होती। ये अच्छी बात है कि अभी पूर्वोत्तर राज्यों में तस्वीर बदली है। वो मणिपुर जहाँ तक पहले लोग केंद्र सरकार के अधिकारी जाना नहीं चाहते थे, अब वहाँ पर कई विकास की चीज़ें दिख रही हैं। ASSAM में पहले भी काम हुआ है, अभी भी हुआ है, पहले भी करप्शन हो रहा था, अभी भी करप्शन हो रहा है कई विभाग में। मैं अलग से उस पर बात करूंगा, लेकिन गुप्ता जी के माध्यम से मैं ये बात ASSAM सरकार तक पहुंचाना चाहता हूं कि ASSAM में जिनके पास, ASSAM में कई कैटेगरी के राशन कार्ड हैं। एक सामान्य राशन कार्ड है जो हम लोगों का परिचय भी है, वो राशन कार्ड मेरे पास भी है, आपके पास भी होगा। एक एक लाल राशन कार्ड है, एक ग्रीन राशन कार्ड है, और ASSAM में जो सामान्य राशन कार्ड है उस पर पीडीएफ की दुकान में सामान नहीं मिलता है। ये ASSAM सरकार की पॉलिसी है जो मुझे जानकारी है। आज के दौर में कोरोना क्राइसिस की वजह से एक नया वर्ग मजबूर हुआ है राशन की दुकान पर जाने के लिए। पूरे देश की ये स्थिति है। अच्छे खासे दिखने वाले संपन्न लोग भी, उनकी हालत ये हो गई है कि वह भी चाहते हैं और अन्य राज्यों में वो जा रहे हैं झोला लेकर राशन की दुकान पर, जिसमें वो कभी नहीं जाते थे, चावल लेने के लिए, चीनी लेने के लिए, किरासन तेल लेने के लिए। वह वर्ग ASSAM में भी पैदा हुआ है। तो यहाँ पर भी अभी राज्य सरकार ने जिनके पास राशन कार्ड नहीं था वैसे लोगों की सूची तैयार हुई और उनको भी बिना मूल्य के सामान मिला है। लेकिन सरकार को जिनके पास राशन कार्ड है और वो पीडीएफ की ये सुविधा का उपयोग करना चाहते हैं अपनी आर्थिक स्थिति की वजह से, उनके लिए भी ये व्यवस्था होनी चाहिए। दूसरी बात, ये जो तीन दिनों से जो पैकेजों का ऐलान हो रहा है, निश्चित रूप से इसका एक लाभ, एक बड़ा लाभ लोगों तक पहुंचेगा, लेकिन इसमें ज़्यादा लीपा पोती हो रही है। प्रधानमंत्री जी ने जो घोषणा की थी और अभी जो चीज़ें सामने आ रही हैं कि बैंक से कर्ज लेना होगा छोटी-छोटी इकाइयों को। कल मध्यम श्रेणी के एक जिनकी फैक्ट्री है उनसे मेरी बात हो रही थी, तो उन्होंने बैंक मैनेजर को फ़ोन किया कि वित्त मंत्री ने इस तरह की घोषणा की है, तो क्या लोन वोन आप लोग दीजिएगा क्या? बोला लोन हम लोग नहीं देंगे जब तक कि केंद्र सरकार, हम बिना गारंटी के लोन नहीं देंगे, क्योंकि हम जब बिना गारंटी के लोन देते हैं और कल को जब आप लोन नहीं लौटाइएगा तो एनपीए के नाम पर मेरे खिलाफ एफआईआर होगा और हमको रिटायर होने के बाद भी आकर केस लड़ना होगा। तो जब तक केंद्र सरकार उसकी लिख कर गारंटी नहीं देगी, हम किसी को लोन नहीं देंगे। कई कागजी समस्या है, कई व्यवहारिक समस्या है, नीयत अच्छी है, प्रधानमंत्री की नीयत बिल्कुल सही है, लेकिन उसको ज़मीन पर कैसे कारगर लाया जाए, कैसे ठोस रूप से उसको मूर्त दिया जाए। और मुझे लगता है कि अगर इस योज इस योजना से ASSAM और पूर्वोत्तर के लिए काफ़ी संभावनाएं हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन उसको मूर्त रूप कैसे दिया जाए, ये एक सबसे बड़ी आ, समस्या है।
लेकिन इसको एक आशा, जी हाँ। जी हाँ विजय जी, जैसा कहा जा रहा है कि बैंक लोन तभी देगा जब कोई गारंटर होगा, लेकिन सरकार तो गारंटी नहीं ले रही है। अगर खुदा ना खास्ता एमएससी का कोई इंडस्ट्री या कुछ भी इस तरह से जो कारोबार करने के लिए आगे बढ़ेंगे वो बंद हो गया, बैंक बैंक वाले तो इसीलिए लोन नहीं देना चाहते। कल भी हमने इस पर चर्चा की थी। तो अच्छी है घोषणाएं, बहुत अच्छी की गई है, लेकिन इसको सरल सरलीकृत नहीं किया गया है।
देखिए मैं आपको बताऊँ, <clears throat> रवि जी ने बड़ी अच्छी बात उठाई है। एक तो उन्होंने ऑनेस्टी की बात बोली, मैं उनकी बातों से सहमत हूँ कि पैकेजेस आते हैं और अगर उसको हम ऑनेस्टी के साथ में, डिसिप्लिन के साथ में उसका अगर हम प्रयोग करें तो निश्चित रूप से उसका लाभ पहले भी मिलता, आज भी मिलता और कल भी मिलेगा। अब मैं बैंक के ऊपर मैं आ रहा हूँ कि बैंक के थ्रू ही आएगा, चाहे वो एग्रीकल्चर का नाबार्ड बैंक हो या एमएसएमईज के एनबीएफसी हो या बैंक हो या एमएफआईज हो।
जी।
अभी जैसा कि कल जो परसों वित्त मंत्री जो अनाउंस किया था बीस हजार करोड़ रुपया स्ट्रेस, मतलब जो जो एक स्ट्रेस अकाउंट उसका जो मतलब कि अब जो एनपीए होने जा रहा है, तो एनपीए जब होने जा रहा है तो निश्चित रूप से मान के चलिए कि इसमें किसी भी बैंक मैनेजर की लाइबिलिटी फिक्स नहीं होती है, कोई एफआईआर उसके ऊपर नहीं होगा। इसलिए मैं सोचता हूं कि ये उसमें कुछ मदद जरूर मिलेगी। और तीन लाख करोड़ रुपया जो collateral free collateral free automatic जो लोन जो जो है एमएसएमई या बिजनेस सेक्टर्स को जाएंगे, तो ये जो इतने इतना बड़ा रकम तीन लाख करोड़ रुपया एमएसएमई के लिए और बीस हजार करोड़ रुपया एनपीए होने जा रहे अकाउंट्स के लिए अगर दिया जाता है, तो बैंक जो ये बात कहते हैं, ये बात एकदम सही उन्होंने कही है कि बैंक मैनेजर अक्सर ये कहते हैं कि भाई हमारे अपनी इकोनॉमिक हेल्थ की बात, बैंक की इकोनॉमिक हेल्थ की बात को हम सामने रखते हैं और उसके बाद से हम देखते हैं कि यह व्यक्ति को हम लोन देंगे तो पैसा चुकाएगा या नहीं चुकाएगा। इस तरीके से वो एसेस करते हैं और उनके इस असेसमेंट में कौन फिट बैठता है और कौन नहीं फिट बैठता है, और वहाँ पे कुछ लोग मार खा जाते हैं। तो मैं रवि जी की बात से सहमत हूँ कि बैंक मैनेजर, बैंक के डायरेक्टर्स और बड़े-बड़े बैंक के ऑफिसर्स अवॉइडिंग टेंडेंसी से गवर्नमेंट की स्कीम का काम करते हैं, ये कहने में मेरे को व्यक्तिगत रूप से कहीं कोई हिचक नहीं है और इस पे सुधार लाने की बहुत बड़ी आवश्यकता है।
जी हाँ, सुधार लाने की आवश्यकता है, इस पर बात करेंगे। डुल्लू अहमद से भी इस बारे में राय लेंगे, लेकिन फिलहाल ईटानगर की ओर रुख करेंगे। इंदु चुकू हमारे साथ जुड़ी हुई है। इंदु, लॉकडाउन का आज 53 नंबर डेज है और आपके आपके राज्य में बहुत से लोग लौट रहे हैं। क्वारंटीन सेंटरों की हालत को लेकर आप ही ने ये न्यूज़ भेजा था कि वहाँ स्थितियाँ अच्छी नहीं है, लोगों को आपत्ति है। फिलहाल क्या स्थिति है? समय कम है, आप संक्षिप्त में बताइए हमें।
जी बिल्कुल रंजीत, अभी जैसे आपने कहा अभी फोर्थ फेज में है, ग्रीन जोन में आ चुका है स्टेट, तो अभी तक ग्रीन जोन में है बोल के बहुत सारा गाड़ियाँ, बहुत नॉर्मल सीन देखने को मिल रहे हैं। तो लोगों के बीच में भी थोड़ा कमी है जानकारी को लेके, क्योंकि क्वारंटीन सेंटर का ही अच्छा फैसिलिटी के लिए डिमांड करते हैं और ऑन the other hand उन्हीं लोग, वही लोग फिर से कंप्लेन करते हैं कि अपना कॉलोनी में, लोकेलिटी में क्वारंटीन सेंटर नहीं होना है, बच्चों को नहीं लेके आना है, तो इस पे भी बहुत सारा विरोध हो रहा है। तो ये हम लोगों को देखने को मिल रहा है। लेकिन हालांकि ओवरऑल स्टेट गवर्नमेंट के साथ लोग भी कोऑपरेट कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कंप्लेन कर रहे हैं और थोड़ा समझ की अवेयरनेस की थोड़ा कमी है, ऐसे देखने को मिल रहा है। रंजीत,
अवेयरनेस की कमी बता रहे हैं, लगभग दो महीना को, दो महीना होने को है, तो जनरल पीपल के बीच अवेयरनेस की कमी क्यों नहीं है? क्या वहाँ का गवर्नमेंट ने इसके लिए कोई खास कदम नहीं उठाया आज तक?
अवेयरनेस के बात कहेंगे तो कि जी पैनिक ज़्यादा हो रहा है। अवेयरनेस तो है लोगों को कि ऐसे समझ है, डूस एंड डोंट्स को तो पता है, लेकिन जब स्पेशली जब बहुत सारे बच्चे आते हैं तो अवेयरनेस के साथ एक पैनिक है, तो इस ये चीज़ हो रही है स्पेशली, तो लोग पैनिक ज़्यादा हो रहे हैं, इसलिए लोग अवेयरनेस को भूल रहे हैं। डिस्पाइट ऑफ गवर्नमेंट अपना ग्राउंड लेवल में गाँव बुरा को लेके जो विलेज के हेडमैन है, एडमिनिस्ट्रेशन प्रशासन के साथ काफ़ी कर रहे हैं और लोगों को भी पता है टीवी के माध्यम से और अन्य कुछ माध्यम से भी जानकारी तो मिल रही है, लेकिन बहुत पैनिक है, बहुत घबराहट हो रहा है अपने हेल्थ को लेके। इस पे हम लोग ये भी देख सकते हैं कि लोग को, लोगों को समझ है और
इंदु, वहाँ के इंदु भी हाँ घबराहट तो है। इंदु, इंदु आखिरी सवाल मैं आपसे करना चाहता हूँ, आखिरी सवाल करना चाहता हूँ, वहाँ के जो फार्मर्स है, खासकर वेजिटेबल्स ग्रोअर, एक महीना पहले तक उनकी स्थिति बहुत ख़राब थी, अब क्या रेगुलर उनका बिजनेस चल रहा है?
जी।
सरकार उनकी मदद कर रही है?
जी बिल्कुल, जैसे अभी ग्रीन जोन में है तो ट्रैवलिंग सारा डिस्ट्रिक्ट इंटर डिस्ट्रिक्ट मूवमेंट चल रहा है। अ, तो लॉकडाउन जो पार्शियल जो लॉकडाउन है 140 पर, वो शाम के 7 बजे से लेके सुबह का सा-, 5 बजे तक ही है। तो जी बिल्कुल, जितने भी जो फार्मर्स है, लोकल ग्रोवर्स, ज़्यादातर तो यहाँ पे लोकल फार्मर्स ही होते हैं जो डिस्ट्रिक्ट से सब्जी लाते हैं, तो इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। हालांकि लॉकडाउन का समय में भी कुछ, अ, कंसेशन दिया हुआ था कुछ अन्य फार्मर्स को जो, जो डिस्ट्रिक्ट से कैपिटल तक लेके आ सकते हैं, तो ऐसा अभी, अ, फुल स्विंग में देखने को मिल रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद इंदु हमारे साथ जुड़ने के लिए। इंदु चुकू ईटानगर से थी हमारी संवाददाता, हम लगातार उनसे जुड़ते रहते हैं। और मैं अरुणाचल की बात है जी।
देखिए, जो इंदु इंदु जो बोल रही हैं वो समस्या यहाँ ASSAM में भी है। अज्ञानी लोगों को ज्ञान दिया जा सकता है, लेकिन ज्ञानी लोगों को समझाना बहुत मुश्किल काम है।
जी। मुश्किल है जी।
ये लोग, बच्चे चाह रहे हैं कि हम अपने गांव के पास जाएं, अपने गांव लौट जाएं, और गांव के लोग चाहते हैं कि उनको गांव में नहीं लाएं क्योंकि उनकी वजह से पूरा गांव जो है प्रभावित हो सकता है। ये कंट्राडिक्शन है। वहाँ भी जो शिकायत हो रही है, लोग क्वारंटाइन, होम क्वारंटाइन करना चाहते हैं और गांव वाले नहीं चाहते हैं कि बाहर के लोग गाँव में आकर जुटें। ये ये समस्या आ रही है।
जी हाँ, ये समस्या आगे भी चलती रहेगी, लेकिन मणिपुर में मणिपुर में कुछ ऐसी जगह है जहाँ पे गांव के लोग गांव के लोग कॉटेज बना रहे हैं।
हाँ हाँ।
अ, हम समाचार में दिखाएंगे आगे। ये कार्यक्रम खत्म होने के बाद हमारा प्राइम टाइम है समाचार नॉर्थ ईस्ट, उसमें हम दिखाएंगे कॉटेज बना रहे हैं और उद्देश्य दो है उनका कि जब कोरोना संकट गुजर जाएगा तो उसको टूरिस्ट स्पॉट के तौर पर डेवलप किया जाएगा और गांव वाले खुद पैसा लगा रहे हैं।
स्पॉट के रूप में डेवलप करेंगे। हाँ हाँ।
दुलू अहमद, हमारे पास जगह की कमी नहीं है और चूंकि आप व्यवसाय से भी जुड़े हुए हैं, ऐसे जगहों को अब इस कोरोना संकट के साथ जोड़ के क्या क्वारंटीन सेंटर कम्युनिटी लेवल पे बनाएं और उसको बाद में टूरिस्ट स्पॉट के तौर पे डेवलप करने की।
टूरिस्ट या कम्युनिटी
जी
नहीं रंजीत जी, अभी आप देखिएगा तो ये जो कोरोना का इशू चल रहा है, ये और मेरा जो लगता है कि और एक साल तक चलेंगे, नॉर्मली चलेंगे।
फैसिलिटी सेंटर के रूप में चलेगा चलेगा, लंबा चलेगा।
हाँ, अभी लेकिन एक बात देखिए, आप लोग कुछ देर पहले किसानों का बात कर रहे थे, स्कीम का बात कर रहे थे, ये तो नॉर्मल पहले भी जब कोरोना नहीं नहीं आए थे पूरा भारत में, तब भी ये इशू नॉर्मली चलते रहते हैं।
जी।
अभी सबसे अभी चैलेंज आने वाला है गवर्नमेंट को, अभी विजय जी बैठा हुआ है, अब देखिएगा, अब किसानों को छोड़ के आप मीडिल क्लास फैमिली में जाइए, अभी क्या क्या बिजनेस बंद हो रहा है।
हम्म।
आपको मैं बोल रहा था, ये जो टैक्सी चला के जो ओला है, उबेर है, जो चला के रोज घर चलाता है वो लोग का, आप होटल बिजनेस जाइए, आप तो
जी।
फुटपाथ पर
आप टूरिज्म में जाइए, आप कपड़ा बिक्री करने वाला में जाइए, इसी तरह का आप इंडस्ट्री में जाइए, अब इसी तरह का जो इस बिजनेस का फ्यूचर क्या है, आपको कोई भी गवर्नमेंट का मिनिस्टर का कोई भी एक प्लानिंग का स्टेटमेंट नहीं है अभी तक। सिर्फ हेल्थ मिनिस्टर बता रहा है ये कोरोना को लेके फाइट कर रहा है, ये फाइनेंस डिपार्टमेंट भी हेल्थ मिनिस्टर का पास पास ही है, एजुकेशन भी है, ठीक है। लेकिन अभी बाकी जो अन्य अन्य डिपार्टमेंट का जो मिनिस्टर है, फ्यूचर प्लानिंग क्या होगा? अभी होटल सब बंद पड़ा हुआ है, तो कोई टूरिस्ट तो आएगा ही नहीं एक साल तक मिनिमम। आप एक पकड़ लीजिए, एक साल तक नहीं आएंगे ASSAM में। ASSAM में नहीं, बाहर से, इंडिया का बाहर से भी कोई टूरिस्ट नहीं आएगा। जब टूरिस्ट नहीं आएंगे तो रोज जो गाड़ी चलाता है, जो सफारी करने ले जाता है, तो वो लोग के लिए क्या पॉलिसी है?
टूरिज्म सेक्टर से जुड़े लोगों को बहुत इनडायरेक्टली डायरेक्टली
वो लोग के लिए विजय जी को एक बात आपको मानने पड़ेंगे कि ये मीडिल क्लास का भी आपको सोचने पड़ेगा। ये जो आप लोग किसानों को बात सोचे वो तो अच्छा, वो लोग के लिए तो सोचना होगा ही, लेकिन मीडिल क्लास वाला का बिजनेस का फ्यूचर प्लानिंग, फ्यूचर पॉलिसी क्या होगा, आप लोग का गवर्नमेंट का कोई स्ट्रेटेजी नहीं है अभी तक। क्योंकि कोई भी मिनिस्टर आप लोग का
हमारे पास समय की कमी है। विजय जी क्या कहेंगे
नहीं,
आप लोग का अभी
आगे?
मिडिल क्लास में देखिए अभी एक स्कीम आई है घरों के लिए, जिसका जो middle Middle income group के लोग हैं उनके लिए अभी आवास की जो है एक आवास के ऊपर में पहले जो था उसी को एक्सटेंड भी किया गया है और भी कुछ उसके अंदर में सुविधा दी गई है।
तक देखिए कम से कम चौदह पंद्रह मंत्री, एक भी मंत्री नहीं आ रहा है। Future planning.
और आपने जो कहा कि मिडिल क्लास के पीपल जनरली वो क्या है कि that they will the related with the MSME sector, business sector, और अपने अपने बलबूते पे वो खड़े रहते हैं, स्वयं निर्भर रहते हैं। इसीलिए जैसे कि रवि जी ने उठाया, मैं हाँ हम्म, बताइए।
विजय जी एक मिनट, एक मिनट बीच में बात, आज एक सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर भी आया कि कुछ दिन पहले गवर्नमेंट ने बोला था कि ये होटल बंद है लेकिन स्टाफ को सैलरी देने पड़ेंगे, तो आज सुप्रीम कोर्ट ने उसको स्टे भी कर दिया कि होटल बंद रहने से स्टाफ वो कहाँ से देंगे?
हाँ वो कहाँ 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 से देगा वो ठीक है, एक विषय है।
हाँ, तो गवर्नमेंट का पॉलिसी रॉन्ग है। ये सब में आपको अभी फ्यूचर प्लानिंग के लिए आप लोग को तो सोचने पड़ेंगे।
नहीं, वो ये बात आपका कहना सही है। तो कि क्या होता है, देखिए जब हमारे सामने कोई भी चैलेंजेस उभर के आते हैं तो अपॉर्चुनिटी भी हमारे सामने रहती है।
हम्म।
तो देखिए इस COVID19 से जो भी हम समस्याओं को फेस कर रहे हैं, निश्चित रूप से अगर हम अपने लोकल इंटेलिजेंट का व्यवहार करें और इंफ्रास्ट्रक्चर पे ध्यान दें और एडमिनिस्ट्रेशन भी, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन भी अगर वाइब्रेंट हो, तभी जाकर के हम इन सारी समस्याओं को हम काम उसके ऊपर में विजय पा सकते हैं। अभी जैसे मान लीजिए मीडिल क्लास की बात आई तो मैं एक बात बताना चाहता हूँ, देखिए बहुत बड़ी रकम ये है, मैं आपको बताऊँ कि 3 लाख कोलेट्रल फ्री हम एमएसएमई को दे रहे हैं, बीस हजार रुपया हम डेप्ट एमएसएमई को दे रहे हैं, पचास हजार का इक्विटी इन्फ्यूजन हो रहा है, नहीं एक और पच्चीस सौ करोड़ रुपया ईपीएफ के लिए।
नहीं नहीं, यही सब बात देखिए आप लोग आप लोग आप लोग स्कीम डिक्लेयर करते हैं तो आप लोग इसको प्रॉपरली डिपार्टमेंट का मिनिस्टर का थ्रू से ये सब पब्लिश कीजिए।
हाँ आगे आ, ये, ये अच्छा ठीक है, अब यही बात है कि 4 लाख करोड़ रुपया दुलो दुलो में तो मैं आपकी
आप लोग पब्लिश नहीं करा तो आदमी को डाउट हो जाएगा आप लोग पब्लिश क्यों नहीं कर
जी हाँ, डाउट तो हो रहा है।
आपकी बात पे एक सहमत हूँ कि 4 लाख करोड़ रुपया आया है।
आप लोग ऐसे बीस
अब
बिल्कुल हमारे
लाख
बैंक अगर
पास समय की
बोलने से
कोऑपरेट करे,
कमी है।
आप लोग अगर बोल देंगे बीस लाख बीस लाख करोड़ दे
सिस्टम कोऑपरेट करे, तो
बाहर से
दिया
जनता को कहीं कोई समस्या नहीं है।
जो लोग आ रहे हैं, दूसरे देशों से जो लोग आ रहे हैं, वो एरोप्लेन से आ रहे हैं, वायु विमान से आ रहे हैं, और भारत का जो गरीब लोग है वो पैदल चलते हुए आ रहा है, पाँव में चप्पल तक नहीं है।
आप आपका कोई मंत्री नहीं आ रहा है, कोई मंत्री प्रेस मीट में नहीं आ रहा है,
ये भी देखने को मिला कि ए, नहीं नहीं, विदेश से मैंने पैदल नहीं किया, वो विमान से आ रहे हैं बोला।
विदेश से तो पैदल नहीं आ सकते
और देश की जो गरीब जनता है और वो पैदल चल रही है, चल रही है।
वो तो पैदल नहीं चलने के लिए हमने अपील किया है, रेल है।
और, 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 और मीडिल क्लास जो है हर दिन चार बजे टीवी के सामने बैठ जाता है कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन उनके लिए कोई घोषणा करेगी, अभी तक नहीं की है।
लेकिन कोई मैसेज नहीं है वो लोग के लिए,
रवि जी बिल्कुल समय खत्म हो रहा है, एकदम आखिरी कमेंट दस सेकंड।
नहीं किया है।
देखिए, अगर आ, मुझे मौका मिलता तो मैं चाहूँगा कि देश की सरकार और देश के शासन तक यह संदेश पहुँचे।
जी।
सबसे पहला मैं ये काम करता कि विभिन्न ट्रांसपोर्ट मोड से जब लोग निकल पड़े हैं घर से तो रास्ते में जो जहाँ मिलता सड़क से, ट्रेन से, उनको उनके डेस्टिनेशन तक पहुँचा दिया जाता ताकि ये नौबत नहीं आती। दूस और यह काम सोचने और समझने की ज़रूरत है कि जब वो चल पड़े हैं तो आप उनको पहुँचा दीजिए।
जी हाँ बिल्कुल। आ, जी हाँ बिल्कुल। और सरकार ने किसानों के लिए, मत्स्य उद्योग के लिए और पशुपालकों के लिए बहुत सारी घोषणाएं कर दी है। हम उम्मीद करते हैं कि ये लाभ उनको जल्दी मिलेगा। आ, साथ ही कोरोना के खिलाफ जो लड़ाई है उसमें हर एक की भागीदारी अब ज़रूरी हो गई है। मुद्दा में इतना ही, धन्यवाद।